नमस्कार, आज से शुरू हुए छठ महापर्व की Money9 की ओर से सभी दर्शकों को हार्दिक शुभकामनाएं। मैं हूं अभिषेक, आपके लिए लेकर आया हूं इस हफ्ते का आखिरी MoneyTime, जहां मिलती हैं आपको दिन भर की वो सभी खबरें जो जुड़ी हैं सीधे आपकी जेब और जिंदगी से। चलिए शुरू करते हैं आज का सिलसिला। चीन के स्मार्टफोन ब्रांड Xiaomi ने शुक्रवार को भारत में अपनी MI फाइनेंशियल सर्विसेज को बंद करने की घोषणा की है। कंपनी ने यह फैसला अपनी स्ट्रेटेजिक असेसमेंट एक्टिविटी के तहत लिया है और अब वह देश में अपने प्रमुख कारोबार पर और ज़्यादा ध्यान केंद्रित करेगी। Xiaomi ने 2019 में MI पे को लॉन्च किया था और इसके भारत में अभी 2 करोड़ से ज़्यादा यूजर्स हैं। कंपनी ने MI क्रेडिट की सेवा भी लॉन्च की थी। आज की दूसरी खबर है ICICI Bank से जुड़ी हुई। प्राइवेट सेक्टर के ICICI Bank ने 2 करोड़ से लेकर 5 करोड़ रुपए तक के फिक्स्ड डिपॉजिट पर इंटरेस्ट रेट को बढ़ा दिया है। नई ब्याज दरें 28 अक्टूबर से लागू हो चुकी हैं। नई ब्याज दरों के साथ बैंक अब 7 दिन से लेकर 10 साल तक की एफडी पर 3.75% से लेकर 6.25% तक का ब्याज देगा। 1 से 3 साल वाली एफडी पर बैंक सबसे ज़्यादा 6.5% की दर से ब्याज की पेशकश कर रहा है। एफडी पर ब्याज दर बढ़ने से छोटी बचत करने वालों को अब ज़्यादा फायदा होगा। अब खबर पेट्रोल डीजल कारों पर प्रतिबंध से है जुड़ी। यूरोपीय संसद और यूरोपीय संघ के सदस्य देशों ने वर्ष 2035 तक नई पेट्रोल और डीजल से चलने वाली कारों की बिक्री पर प्रतिबंध लगाने के लिए एक समझौता किया है। ईयू के वार्ताकारों के बीच इस समझौते पर सहमति बन गई है। यूरोपीय संघ के आंकड़ों के अनुसार परिवहन ही एकमात्र ऐसा क्षेत्र है जहां पिछले 3 दशकों में ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन बढ़ा है। परिवहन उत्सर्जन 1990 और 2019 के बीच 33.5% तक बढ़ गया है। यात्री कारें प्रदूषण फैलाने में अहम भूमिका निभाती हैं। सरकारी कर्मचारियों के लिए अब खुशखबरी। सरकार ने अपने कुछ कर्मचारियों को पुरानी पेंशन योजना का चुनाव करने की इजाज़त दी है। नई पेंशन योजना और पुरानी पेंशन योजना की बहस के बीच केंद्र ने अपने कर्मचारियों को कुछ मामलों में पुरानी पेंशन योजना चुनने की अनुमति दी है। केंद्रीय सिविल सेवा राष्ट्रीय पेंशन प्रणाली नियम 2021 के तहत कर्मचारी के अपंग होने के कारण सेवा से छुट्टी मिलने की स्थिति में पुरानी पेंशन योजना का ऑप्शन चुन सकते हैं। नियम के मुताबिक पेंशन और पेंशन भोगी कल्याण विभाग ने अपने ऑफिस मेमोरेंडम में कहा है कि सेवा के दौरान सरकारी कर्मचारी की मृत्यु या अमान्यता या अक्षमता के आधार पर उसकी छुट्टी की स्थिति में पुरानी पेंशन योजना को लिया जा सकता है।
गेहूं और दालों की नहीं होगी देश में कमी, क्योंकि फसल वर्ष 2022-23 के चालू रबी सत्र में अब तक चौवन हजार हेक्टेयर रकबे में गेहूं बोया जा चुका है, जो एक साल पहले की समान अवधि के चौंतीस हजार हेक्टेयर रकबे से उनसठ फीसदी अधिक है। रबी सत्र की मुख्य फसल गेहूं की बुआई अक्टूबर में शुरू होती है और मार्च अप्रैल में इसकी कटाई होती है। उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, राजस्थान और जम्मू कश्मीर में गेहूं की बुआई का काम तेजी से चल रहा है। दलहन की बुआई का रकबा इस रबी सत्र में अब तक आठ दशमलव बयासी लाख हेक्टेयर हो गया है, जो एक साल पहले की समान अवधि में पाँच दशमलव इक्यानवे लाख हेक्टेयर था। तिलहन की बात करें तो लगभग उन्नीस लाख उनहत्तर हजार हेक्टेयर में छह प्रकार के तिलहन बोए गए हैं, जिसका रकबा एक साल पहले की अवधि में पंद्रह लाख तेरह हजार हेक्टेयर था। गेहूं दाल की महंगाई से तो मिलती दिख रही है राहत, लेकिन आलू टमाटर के बढ़ सकते हैं दाम, क्योंकि जुलाई 2022 में समाप्त हुए फसल वर्ष के दौरान आलू और टमाटर के उत्पादन में 4 से 5 फीसदी की गिरावट आने का अनुमान है। वहीं प्याज का उत्पादन पिछले वर्ष की तुलना में अधिक रहने की उम्मीद है। बागवानी फसलों के उत्पादन का तीसरा अग्रिम अनुमान जारी करते हुए कृषि मंत्रालय ने कहा है कि आलू का उत्पादन वर्ष 2021-22 में 5 फीसदी कम होकर पाँच करोड़ तैंतीस लाख टन होने का अनुमान है। टमाटर का उत्पादन चार फीसदी घटकर दो करोड़ तीन लाख टन रहने का अनुमान है। उक्त अवधि में कुल सब्जियों का उत्पादन पिछले वर्ष के 20 करोड़ 4 लाख टन की तुलना में अधिक होने का अनुमान है। सोशल मीडिया से अगर आपको है कोई परेशानी तो अब तुरंत होगा समाधान, क्योंकि सरकार सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के खिलाफ सुनवाई के लिए अपीलीय समितियों के गठन की योजना बना रही है। शिकायत अपीलीय पैनल का गठन सूचना प्रौद्योगिकी नियम 2021 में कुछ फेरबदल के बाद किया जाएगा। इस बदलाव में यह प्रावधान रखा जा सकता है कि शिकायत मिलने के 24 घंटे के भीतर सोशल मीडिया मंच उसका संज्ञान लें और 15 दिनों के भीतर उस शिकायत का निवारण करें। सोशल मीडिया मंचों के खिलाफ आने वाली शिकायतों का समुचित निपटारा नहीं होने पर एक अपीलीय व्यवस्था बनाने की मांग पिछले कुछ समय में तेज हुई है। सोशल मीडिया से अगर आपको है कोई परेशानी तो अब तुरंत होगा उसका समाधान, क्योंकि सरकार सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के खिलाफ सुनवाई के लिए अपीलीय समितियों के गठन की योजना बना रही है। शिकायत अपीलीय पैनल का गठन सूचना प्रौद्योगिकी नियम 2021 में कुछ फेरबदल के बाद किया जाएगा। इस बदलाव में यह प्रावधान रखा जा सकता है कि शिकायत मिलने के 24 घंटे के भीतर सोशल मीडिया मंच उसका संज्ञान लें और 15 दिनों के भीतर उस शिकायत का निवारण करें। सोशल मीडिया मंचों के खिलाफ आने वाली शिकायतों का समुचित निपटारा नहीं होने पर एक अपीलीय व्यवस्था बनाने की मांग पिछले कुछ समय से तेज हुई है।
अब खबर शेयर बाजार से जुड़ी हुई। विदेशी संस्थागत निवेशकों के भारतीय पूंजी बाजार में फिर से निवेश करने से शुक्रवार को तेजी का रुख रहा। बीएसई सेंसेक्स 203 अंक बढ़कर उनसठ हजार नौ सौ उनसठ अंक पर बंद हुआ। कारोबार के दौरान एक समय यह साठ हजार एक सौ तैंतीस अंक तक चढ़ गया था। नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का निफ्टी भी उनचास अंक की बढ़त लेकर सत्रह हजार सात सौ छियासी अंक पर बंद हुआ। एशिया के अन्य बाजारों में दक्षिण कोरिया का कॉस्पी, चीन का शंघाई कंपोजिट, हांगकांग का हैंगसेंग और जापान का निक्की गिरावट में बंद हुए। यूरोप के प्रमुख बाजारों में शुरुआती कारोबार में गिरावट का रुख रहा। देश में अब तेजी से बढ़ेगा इलेक्ट्रिक वाहनों का इस्तेमाल, क्योंकि चार्ज प्लस जोन और महिंद्रा एंड महिंद्रा ने इलेक्ट्रिक वाहनों के लिए चार्जिंग नेटवर्क स्थापित करने के एक समझौता किया है। दोनों कंपनियों ने कहा है कि समझौते के तहत विभिन्न स्थानों पर तेज चार्ज करने वाले डीसी चार्जर्स की स्थापना, उन्हें शुरू करने और रखरखाव की संभावनाओं की तलाश की जाएगी। इन स्थानों में स्वामित्व और पट्टे वाली दोनों जगह शामिल होंगी। साथ ही महिंद्रा और इसकी सहयोगी कंपनियों और समूह कंपनियों द्वारा नामित कोई अन्य स्थान का भी उपयोग किया जाएगा। अब चलिए डालते हैं आईपीओ पर नजर, देखते हैं आईपीओ अपडेट। मेदांता ब्रांड से अस्पतालों का परिचालन और प्रबंधन करने वाली कंपनी ग्लोबल हेल्थ लिमिटेड ने अपने 2206 करोड़ रुपए के आईपीओ के लिए मूल्य दायरा 319 रुपए से 336 रुपए प्रति शेयर तय किया है। कंपनी का आईपीओ बिक्री के लिए 3 से 7 नवंबर के दौरान खुला रहेगा। एंकर निवेशकों के लिए बोली 2 नवंबर को खुलेगी। वैश्विक निजी इक्विटी कंपनी बारबर पिंकस के निवेश वाली फ्यूजन माइक्रो फाइनेंस ने अपने 1104 करोड़ रुपए के आईपीओ के लिए 350 से तीन सौ अड़सठ रुपए प्रति शेयर का प्राइस बैंड तय किया है। कंपनी का आईपीओ 2 नवंबर को खुलेगा और 4 नवंबर को बंद होगा। आईपीओ में 600 करोड़ रुपए के नए शेयर जारी किए जाएंगे। वियरेबल्स ब्रांड बोट ने अपना आईपीओ लाने की योजना को फिलहाल टाल दिया है। बोट ने बोट की मूल कंपनी इमेजिन मार्केटिंग ने बारबर पिंकस से संबद्ध मौजूदा शेयरधारक और नए निवेशक मालाबार इन्वेस्टमेंट से 500 करोड़ रुपए जुटाए हैं। कंपनी अगले 12 से 18 महीनों में आईपीओ लाने की योजना पर फिर से विचार कर सकती है। तो ये थी आज की तमाम बड़ी खबरें और ज़रूरी खबरें, वो खबरें जिनका आपकी जेब और ज़िंदगी पर होता है सीधा असर। ऐसी तमाम खबरों के लिए डाउनलोड करें Money9 के ऐप को, ताकि तमाम ऐसी ज़रूरी खबरें आप तक पहुंचती रहें समय पर। अब आपसे मुलाकात होगी सोमवार को, तब तक के लिए शुभ रात्रि। चलते चलते अब आप देखिए हमारा ये खास इन्फोग्राफिक्स।